ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। ज्ञानी और योगियों का जीवन दुनिया से न्यारा होता है और वो सबको प्यारे भी लगते हैं। जिनका मन और बुद्धि अध्यात्म से भरपूर है, उनका विचार भी दुनिया से न्यारा, चिंतन भी दुनिया से न्यारा, संस्कार भी सबसे न्यारे और कर्म व्यवहार उस सब में अलौकिकता दिखाई देगी। तो लोग महसूस करेंगे, ये भी तो मनुष्य हैं हम जैसे, लेकिन हमसे कुछ न्यारे हैं। उनके चेहरों पर दिव्यता और रूहानी चमक सभी को आकर्षित भी करेगी और सब उनको प्यार की दृष्टि से भी देखेंगे। न्यारी चीज़ जो होती है वो सबको प्रिय लगती है। हमारे स्थान पर कोई न्यारी चीज़ आ जाए जो अब तक नहीं है तो सबको अट्रैक्शन होगा उसका। तो हम सभी ज्ञानी और योगी न्यारेपन और प्यारेपन का अभ्यास बढ़ाएँ। बाप समान ये स्थिति है। बहुत लोग इस स्थिति को अच्छी तरह समझते नहीं हैं। न्यारे बनने के लिए वो किनारा कर लेते हैं, सबसे दूर हो जाते हैं, किसी से बात नहीं करते, किसी से नाता नहीं रखते, किसी के पास नहीं जाते और वो समझते हैं हम तो न्यारे हैं, लेकिन इस तरह वो प्यारे तो नहीं बन पाएँगे। तो आधी धारणा होगी, आधी रह गई। लेकिन न्यारेपन का एक अर्थ होता है देह से न्यारेपन का अभ्यास, और जो ऐसा अभ्यास करते हैं वो चारों ओर की जो दुनिया उनके है उसके प्रभाव में नहीं रहते, उससे भी वो न्यारे रहते हैं। ये बहुत ही गहरी और एक बड़ी अति सुंदर बात है, क्योंकि चारों ओर कलयुग का माहौल है, चारों ओर निगेटिविटी है, पाप ही पाप है, विकारों की अत्यधिकता है, उनके वाइब्रेशन से हवाएँ भी दूषित हैं। लेकिन एक योगी जो अपने श्रेष्ठ स्वमान में रहता है, इन सब चीजों से न्यारा रहता है। तो हम ऐसी प्लानिंग करें कि हम संबंधों में रहते, कर्म में रहते, देह में रहते और कहीं भी कोई भी कार्य हमें संबंध संपर्क में आते हैं, सेवाओं में जाते हैं, किसी का परोपकार करते हैं, किसी को सुख देते हैं, उस सब में भी न्यारे और प्यारे। देखो, हमने कर्म किया, हमने एक घंटा कोई अच्छा काम किया, मान लो हमने एक घंटा भाषण किया, लेकिन उसके बाद कई लोगों को इच्छा होती है अपनी प्रशंसा सुने, वाह वाह सुने, उसमें इन्वॉल्व हो जाएँ लोग क्या कह रहे हैं। और कई लोग ऐसे होंगे, हमने भाषण किया, बाबा को समर्पित किया, महिमा उसकी हो, चित्त प्रसन्न है, सब भी प्रसन्न, हम भी प्रसन्न। सारे दिन हम सब कार्य करते हैं, कार्यों का इफ़ेक्ट हमारे ऊपर होता है, लेकिन कार्यों के प्रभाव से हम निर्लिप्त रहें। बहुत सूक्ष्म स्थिति है, आत्मा निर्लेप नहीं है, पर कार्यों का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा हर आत्मा पर होता है। लेकिन हम उससे निर्लिप्त रहें, हमें ऐसा आभास हो कि मानो हमने कुछ भी नहीं किया, यह है कर्म में न्यारापन। संबंधों में, संपर्क में तो सबको रहना ही है, कोई भी अकेला नहीं है, सभी इस दुनिया में हैं। संबंध भी निभाने हैं, उन्हें प्यार भी देना है, सम्मान भी देना है, उनके साथ कहीं कहीं इन्वॉल्व भी होना है, लेकिन हुए और डिटैच हो गए। फिर उन चीज़ों की न स्मृति रहे, न उनका प्रभाव रहे। यह है न्यारापन और इसके लिए आत्मिक दृष्टि। सभी आत्माएँ अपना अपना देह धारण करके पार्ट बजा रही हैं। हमारा पार्ट महान है, हम देने वाले हैं। तो ये याद रहेगा तो हम हीरो एक्टर रहेंगे और उनकी किसी भी चीज़ का प्रभाव हम पर नहीं रहेगा। संगठन हो, आपको मैरिज में जाना है, कहीं ऐसे माहौल में भी जाना है जहाँ निगेटिविटी है, लेकिन हम इस संकल्प से जाएँगे कि मैं मास्टर क्रिएटर हूँ। कैसा भी माहौल हो, मुझे माहौल को क्रिएट कर लेना है अपने अनुकूल, और इसके लिए मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ और सभी आत्माएँ हैं। ये अभ्यास हमें बहुत ही काम आएगा। तो हम हर फ़ील्ड में न्यारे बने, सब कुछ हमें करना होता है। आप आठ दस घंटे जॉब पर भी जाते हैं, कर्म भी ज़िम्मेदारी से करेंगे, आप एक अधिकारी हैं, बहुत रेस्पॉन्सिबिलिटी से काम करेंगे, लेकिन किया और न्यारे हो गए। इससे आपकी शक्तियाँ इकट्ठी हो जाएँगी, आप पावरफुल हो जाएँगे, भगवान के भी प्यारे रहेंगे, सर्व आत्माओं के भी प्यारे रहेंगे, और इससे हमें योग युक्त जीवन बनाने में बहुत सरलता होगी। तो आप सबको बहुत बहुत thanks. Om Shanti.